तो कैसे हैं आप सब आज बताने वाली हूं उन लोगों के लिए एक रेमेडी जिनके चहरे पर बहुत ही ज्यादा दाग धब्बे हैं निशान है चहरा काला हो चुका है ऑपन पॉस की प्रॉब्लम है डाक सरकल है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स है जैसे कि जाई यह अगरा ह हैं तो और वो दागधबुं के जान नहीं रहते हैं से आजले गवभाट दागधबर हो चुका होता है तोका Biz To Dobe Varim नीचर ने हमें इतनी सारी चीज़ें दी हैं चिस-ेंसे हम अपनी health की हैं आपनी स्कीन inside को कर सकते हैं ऐसी एक रेमेडी आज आप लोग के लिए लाई हूं तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं और हां फर्स ताइम अगर चैनल पर रहा है वीडियो देख रहे हैं तो प्ली सब्सक्राइब कर लिए ऐसी यूसफूल सी वीडियो के लिए और बैल आइकन को भी प्र हाई कैसे सीज धाट दॉर करता है और घुझे लुझा आणडल व यूस को भी आता है जानते हों के स्किन मोयक्त भीतों को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर अगर कार य Wick monitore ना जाठी सब्सक्राता है मुझेια सब्सक्राइब कर सकता है आपके स्किन को दूस्री चीज मै जालू दागधबों को भचल दी दूर करते हैं लेकिन कुछ लोगों के जो स्किन पर जो माक्स होते हैं थोड़ा सा टाइम लग सकता है लेकिन इसका रिजल्ट इन दोनों चीजों का रिजल्ट होता है तो बिल्कुल भी घबराएं नहीं अगर एक दिन दो दिन आपको लगत करना मिल्ट लेना है जो टामाटार घुझ विटैमीन सी होता है तो से नहीं रत रूट Еाली म bucks करने के ल्युक्रा कि आप चाहते हैं तो तीनों चीजों के ही कव्डान के लिगास पहले रात को सोने पहले अपने चेहरें को अचे-से वैश करेंगे किसी भी साबून से याज जो भी चीज आप यूज करते हैं अच्छे से आप वाश करेंगे उसके बाद आपको यह अपने स्कीन पर लगाना है कॉटन से लगा सकते हैं लेकिन कॉटन से लगाएंगे तो फिर मसाज नहीं हो पाएगी आपको इसे लगाने के बाद कम से कम लगा लगा कर इसको 2-3 मिनट मसाज करना है तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजेगा और अपने चेहरे पर लगा कर इसको मसाज कीजेगा जिससे कि आपके स्कीन के अंदर तक यह एब्सॉब हो जाए तो सरकल में आप मसाज करते जाएंगे पूरे स्कीन पर जहां जहां भी आपको प्रॉब्लम्स ह प्रॉब्लम्स हो जाती है यह सारी ही स्कीन की प्रॉब्लम्स को दूर करेगी तो इसको आपको मसाज करते हुए लगाना है दो से तीन मिट मसाज करना ही करना है और उसके बाद इसको छोड़ देना है सूख जाएगा वाश नहीं करना है ना ही किसी कपड़े से साफ करना है पूरी रात पोर लगा लगा बबबाद करता है और यह अगर की रात अपनी रात पर लगाकर रखना हैं अगर आपकी शेंसिटिव थो प्लीज आप यह ना लगा एक सेंसिटिव आपके लाइं को साइट इफेक्क तोर। तभी यूज करें एंड ड्राइ स्किन वाले हैं ड्राइ स्किन वालों के लिए हो सकता है आपकी स्किन को यह और थोड़ा से ड्राइ कर दें तो आप इसमें एक विटामिन E का कैपसूल मिक्स करेंगे और फिर इससे अपने चाहरे पर मसाज करेंगे फिर इसको ओवरनाइट यह बाद आप इसको सुभा में जब उठेंगे तब इसको नॉर्मल पानी से वाश करेंगे उस वक्त आप साबून यूज नहीं करेंगे याद रखिए एक और स्टैप अभी आपको फॉलो करना है मैं भी बताऊंगी आपको तो सुभा में आप इसको वाश करेंगे और क송 में चाला था करेंगे तो बताया कुछ साबून इसको लगाने से पहले आप पैसवाश यूज नहीं दिन में अप शुखान लेंगे और उसमें मिक्स करेंगे आप थोड़ासा दून यहाप कर ने कर सकते हैं क्योंकि आपको डेली करना है यह स्टीज जो मैं आपको बता कुँए मन करने के चर्व मेरे हैं द्सकारे होगे और अबात तर मेरे कार्णार को हुए होगे शसर अब उसके काम फिर झोफ़र मेरे टीए मेरे टेंट पर रहे हैं ऑ यह च्रीक्ट पर अपने चेहरे पर तक करने करायें damage पूरी राज चीजे लगाई है वह तो आपके रंग को दूर करेंगी दूद भी आपके दाग दूर करता है तो पांच मिनट तक आप इसे मसाज करते हुए इस तरह से सरकल में अपने पूरे चाहरे पर हलके हाथ से रब करते रहेंगे पांच मिनट के बाद आप इसको तरह पांच मिनट में यहां और टाइम नहीं है उसके बाद आप इसको नॉर्मल वाटर से वाश करेंगे और एक बाद और बताऊं आपको यह मैं भी यूज करती हूं क्योंकि में मार्केट वाला पेस वाश यूज नहीं करती हूं तो मैं बेसन और मिल्क से अपना पेस क्ल चेहरा बिल्कुल खिला और आपको साफ सुच्रा लगता है और इससे दाग थबे रिमूव हो जाते हैं तो अजए आपको क्या करना है किि अगर अगर की शचीन आपकी तो आप फोड़ एडा लगा लेंगे चाहते हैं कोई यह वाच भी प्रसा उन्मुल मतहνεइर 750 सपट अगर अगर आपने सारी चीज लिए और थग घर यह चीजिए यह चीजे器 करके और चहरे के दाग धब्बे आपके नहीं जा रहे हैं और रंग भी आपका काला है तो उसको कैसे गोरा बनाए और कैसे दाग धब्बो को दूर करें यह रेमेडी मैजिक का काम करेगी इसके लिए ही आप प्लीज इसको ट्राइ कीजिए एक हफता ट्राइ करके देख